पुरा जारी में खुस-खुस के खोज रहे हैं चोगि ये बड़का खुकड़ी पुरा गजार के अंदर ही उठता है इसलिए हम लोग ज्यादा गजार में घुस-खुस के खोज रहे हैं अगर मिल जाए तो अच्छा बात है हेलो दोस्तों स्वागे थे आपका फिर से नई वीडियो पर दोस्तों मेरा नाम सुसील कुमार है और मैं जारकन से बिलोंग करता हूं दोस्तों इधर देख सकते हैं भीव और हम लोग आएं इधर कुकडी खोजने के लिए इतना गजार जाड़ी है फिर भी खुकडी नहीं मिल रहा है और अभी दो पहर का टाइम है और हम रोग पुरा खोज रहे हैं इधर कुकडी सो दोस्तों आज देख सकते हैं मोसम आज जी आज बहुत ही यूनिक लग रहा है दम फ्रेश लग रहा है धूपी ज्यादा नहीं किया हुआ है देखने से पुरा बादल किया हुआ है मोसम दोस्तों देख सकते हैं इधर हम लोग खेत उत में भी घूम रहे हैं लेकिन खुकडी नहीं मिल रहा है अब नहीं मिलने पर मूड भी खराब हो जाता है लेकिन काकी जीएगा इसमें छटा-छटा करेला फरता है जो की जंगल व दोस्तों आप लोग पहाड देखना चाहेंगे चली आप लोग लोग पहाड भी दिखाते हैं लोग को गाउं से दिखता है लोग पाप लोग देख पा रहे होंगे यह लोग पहाड है हम लोग को गाउं के सामने है ज्यादा दूर नहीं है चार-पांच किलो मिटर होगा औ कि इधर जगेशर भीः रेलवे स्टेशन भी है और इधर गाउं भी हैं जगेशर इधर रोड आया है ऐसे से बद गाउं भ्यांडी के लिए तो सामने देख सकते हैं कितना खुब्सूरत लग रहा है पूरा चारों तरफ हर्याले यह हर्याली नजर यह पूरा दोहर है इसमें पुरा खेत है और इसमें धान लगा हुआ है देख सकते हैं पुُरा हर्याली पुरा खिल खिलाती धान और इधर चोटासा ख्यक्टरी है अभी कुछ साल पहले ही बंध हो गिया था कि तो दोस्तों इदर देख सकते हैं चारों तरब से पहाड़ी पहाड़ मिला खुकडी उखडी नहीं मिला तरह कहां मेंल रहा इधर खुकडी उख्री कि सो कर सो कि दोस्तों कि देख सकते हैं दुकान भी है चोटा सा और फैक्टरी के बगल में और यह रोड है जो तभी बताएं थे बदगां भ्यांडी के लिए ले जाता है उधर से इधर साया है एक चकर और ऐसे से ले जाता है उधर पूरा सिर्कावर का बढ़ भी ले जाता है रोड तो दोस्तों भी देख सकते हैं यह फैक्टरी बंध होने को जा से कितना जाडी हो गया है प्रगजार हो गया है इसमें कोईला रहता तो इसमें निकाला तो ब्लोग और अठोगई देख सकते हैं अर हम लोग को घर भी निकलना है और बहुत दूर आ गए हैए पाने-प्यस भी लग रहा है हम लोग जा रहे है घर रिटने सकते हैं रोट से होते हुए यही रोट से जाना है में लोग को घर हुआ